आज सुप्रिम कौट ने एक ऐसे महत्वपूर्ण मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीशे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो जो हुई और आज निर्णय आचुका है दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोकतांत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने, हर समुदाई ने, हर पंध के लोगों ने, पूरे देश ने खुले दिल से इसे श्विकार किया है, वो भारत की पुरातन, संस्कृति, परंपराव और सद्भाव की भावना को प्रतिमिबित करता है बाई और भेनों, भारत जिसके लिए जाना जाता है, और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीतता में एकता, विवीतता में एकता, आज यह मंत्र, अपनी पुरुनता के साथ, खिला हुआ नजर आता है गर्व होता है, हजारों साल बाद भी किसी को विवीतता में एकता, भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के एत्यासिक देन का, आज की घटना का जरूर उल्ले करेगा और ये घटना इत्यास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करूर देशवासी खुद आज एक नया इत्यास रच रहे हैं इत्यास के अंदर एक नया स्वर्णिम प्रिष्ट जोड रहे हैं साथियों, भारत की नयाय पालिका के इत्यास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याय की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रीम कौट ने सब को सुना बहुत धैरिय सुन सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मती से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते है परिवार में भी छोटा मसला सुल जाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिया सरल नहीं है सुप्रिम कौट ने इस फैसले के पीछे द्रड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्यायाधिश न्यायालए और हमारी न्यायी प्रणाली आज विशेस रुप से अभिनंदन के अधिकारी है साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारिक थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विप्रित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल्प लिया था आज नव नवंबर को करतारपूर साहिप करिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारिक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जूडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दिन है नए भारत में भाय, कटूता, नकारात्मकता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सरवच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाइरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैर ये बना कर रखना ही सरवोची था है हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान भारत की न्याईक प्रनाली ये हमारी महान परंपरा उस पर हमारा विश्वास अडिग रहे ये भावत महत्वपून है साथियों सरवोच अदालत का ये फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है इस विवात का भलई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें ये संकल्प करना होगा कि अब नई पीड़ी नए सरे से न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी आईए एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का निर्मान करते हैं आईए पारत करते हुआ सरे से नहीं पारत करते हैं